दोस्तों, आज की वीडियो के माध्यम से मैं उन छात्र छात्राओं के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर के आई हूँ जो यूपी board के हैं और जिनकी मार्कशीट में अगर कोई त्रुटि हो गई है, जैसे कि नेम की स्पेलिंग, मदर्स फादर्स के नेम की स्पेलिंग हो या फिर डेट ऑफ बर्थ हो, और वह कार्यालय के चक्कर लगाने के डर से अपनी मार्कशीट सही नहीं करवा पा रहे थे। तो फ्रेंड्स, जो हमारा माध्यमिक शिक्षा परिषद है, अब वह पूरी तरह से हाईटेक हो चुका है। माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी कि यूपी board के सचिव ने samadhan portal लॉन्च किया है, जिसके जरिए अब यूपी board के सभी छात्र छात्राएं घर बैठे ही ऑनलाइन मार्कशीट आदि प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं और वह उसमें जो भी उनकी त्रुटियां हैं उनकी मार्कशीट वगैरह में उसको सही करा सकते हैं। इसके लिए बार कोड भी लॉन्च कर दिया गया है। खास बात यह है कि samadhan portal के माध्यम से सभी काम ऑनलाइन होंगे और यूपी board के ऑफिस में अब भटकना नहीं पड़ेगा। सबसे खास बात यह है कि छात्र छात्राओं की तेरह समस्याओं का समाधान पंद्रह दिन के अंदर इस पोर्टल के माध्यम से घर बैठे ऑनलाइन ही हो जाएगा, जिसके जरिए छात्र छात्राएं अपनी मार्कशीट में हुई त्रुटियों को भी ठीक करवा सकेंगे। इसके लिए सबसे पहले छात्र छात्राओं को samadhan dot U P M S P dot E D U dot in की वेबसाइट पर जाना होगा और पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा। आगे मैं आपको बताऊंगी कि ऑनलाइन पंजीकरण कैसे कराया जाएगा। और देखिए, जिसके बाद उन्हें यानी कि छात्र छात्राओं को एक पंजीकरण संख्या प्राप्त होगी। इसके साथ ही छात्र छात्राओं को पोर्टल पर लॉगिन करने के लिए यूज़र आईडी और पासवर्ड भी प्राप्त होगा। पंजीकरण करने के पश्चात छात्र छात्राओं को अपनी समस्याओं का चुनाव करना होगा और आवश्यक विवरणों को पोर्टल पर भरकर आवश्यक डॉक्यूमेंट्स को भी अपलोड करना होगा। पोर्टल पर आवेदन करने के पश्चात आपकी शिकायत संबंधित क्षेत्रीय कार्यालय को स्वतः ही स्थानांतरित हो जाएगी। फिर क्षेत्रीय कार्यालय ऑनलाइन प्राप्त शिकायत को डाउनलोड करके पंद्रह दिन के अंदर उसका समाधान करके पोर्टल पर ही उसकी सूचना अपलोड करेंगे। छात्र छात्राएं पोर्टल पर ही पंजीकरण संख्या के माध्यम से पंद्रह दिन के बाद कभी भी अपनी समस्या की प्रगति को ट्रैक कर सकते हैं। तो अब मैं आपको सिखाऊंगी कि samadhan portal पर किस तरीके से जो पंजीकरण है ऑनलाइन किया जा सकता है।
तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले हमें गूगल सर्च में जाकर samadhan dot U P M S P dot E D U dot in करके हमें सर्च करना होगा। तो आपके सामने कुछ पेज ओपन होकर के आएंगे, जैसे लिखा है यू पी एम एस पी, आपको इस पर क्लिक कर देना क्योंकि ये ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके पश्चात आपके सामने देखिए samadhan portal का ये जो होम पेज है ये ओपन हो गया है और इसमें देखिए सब लिखा है समाधान के अंतर्गत प्रदान की जाने वाली समस्याओं संबंधित जानकारी और राइट साइड में सारी समस्याएं दे दी गई हैं। वो समस्याएं मैं आगे वीडियो में पढ़ करके सुनाऊंगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि registration kaise किया जाता है। तो ये देखिए रेड कलर से लिखा हुआ है ये ऑनलाइन पंजीकरण, आवेदन के लिए पंजीकरण, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के पश्चात आपके सामने फिर से एक पेज ओपन होकर के आ जाएगा। इसमें अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देनी है और जैसे ही आप इसमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दे करके सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपकी ईमेल आईडी पर और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी। आपको वो ओटीपी दे करके फिर से क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले मैंने अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे दिया है और देखिए अब मेरे नंबर पर ओटीपी आ चुकी है। तो मैं अब ओटीपी इसमें दे देती हूँ और ओटीपी देने के बाद मैं वेरीफाई ओटीपी कर दूँगी और वेरीफाई ओटीपी करने के पश्चात देखिए फिर से ये पेज ओपन होकर के आ गया है। इसमें आपको क्या करना है, your name, अपना नेम देना है और your father's name, your ID, ID में आपको आधार आईडी देनी है और इसमें आपको एंटर योर आईडी नंबर और एड्रेस देना है। एड्रेस देने के पश्चात पुलिस स्टेशन बताना है कि आपका कौन सा पुलिस स्टेशन है, पोस्ट ऑफिस कौन सा लगता है आपके शहर का और क्या डिस्ट्रिक्ट है, कौन से स्टेट है और फिर उसके बाद अपना पिन कोड इसमें दे देना है। उसके पश्चात आपको सेव registration कर देना है। जैसे ही आप सेव registration करोगे तो आपको एक मैसेज प्राप्त होगा, उसमें आपको registration नंबर प्राप्त हो जाएगा। फिर उस registration नंबर को आपको सेव कर लेना है क्योंकि फ्यूचर में जब आप फिर से ट्रैक करोगे अपने डॉक्यूमेंट्स को तो आपको फिर से इसी वेबसाइट पर registration नंबर पूछा जाएगा। अब मैं फिर से होम पेज पर चली जाती हूँ और मैं अब आपको दिखाऊंगी ये समस्याएं कौन-कौन सी हैं जिनका निस्तारण पंद्रह दिन में होगा। पहली समस्या है मूल प्रमाण पत्र जारी करना। नंबर दो, प्रमाण पत्र की द्वितीय प्रतिलिपि जारी करना। नंबर थ्री, मूल अंक पत्र जारी करना। नंबर फोर, अंक पत्र की द्वितीय प्रतिलिपि जारी करना। नंबर फाइव, संशोधित प्रमाण पत्र जारी करना। अपूर्ण अथवा त्रुटिपूर्ण परीक्षाफल का संशोधन करना। board की वेबसाइट पर वर्ष दो हज़ार तीन से वर्तमान वर्ष की परीक्षा से संबंधित डेटा अपडेट करना। माइग्रेशन प्रमाण पत्र जारी करना।
और विभिन्न समस्याओं द्वारा प्रेषित अभिलेखों का सत्यापन वेरिफिकेशन करना, किसी भी प्रकार की शिकायत का निस्तारण करना। ये सभी समस्याएं जितनी भी हैं या आपके जो भी आपकी सेवाएं आपको जो दी जाएंगी, ये इनका जो समाधान है वह पंद्रह दिन में हो जाएगा। अगर पंद्रह दिन के अंदर छात्र या छात्रा की समस्या का समाधान नहीं होता है तो छात्र या छात्रा दो टोल फ्री नंबर one eight zero zero one eight zero five three one zero या फिर one eight zero zero one eight zero five three one two पर शिकायत कर सकते हैं। फिर इन दो टोल फ्री नंबर से आपकी मार्कशीट आदि से संबंधित समस्याओं का समाधान हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।